हेलो दोस्तों, मैं हूं s mani और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel s mani Academy। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं गौस थ्योरम कि आखिर गौस थ्योरम क्या होता है। तो यदि आप 12th बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं और आप 2022 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं, चाहे किसी भी बोर्ड का हो, यूपी बोर्ड हो या झारखंड बोर्ड हो या बिहार बोर्ड हो या सीबीएसई बोर्ड हो, आप किसी भी बोर्ड से तैयारी कर रहे हैं तो आप इस प्रमेय को, गौस प्रमेय, गौस थ्योरम को। चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरुआत करते हैं कि आखिर गौस थ्योरम क्या होता है, इसका, इसको प्रूव कैसे करेंगे, इसका लिमिटेशन क्या है, इसकी क्या सीमाएं हैं।
अवश्य तैयारी कर।
तो टोटल क्या टोटल इस वीडियो में लास्ट तक देखते रहेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक बने रहिए।
शुरू से
तो देखिए यहाँ पे लिखा है गौस थ्योरम, कि गौस थ्योरम क्या होता है, प्रमेय क्या होता है। तो लिखिए the total electric flux through a close area is equal to charge enclosed by that surface divided by epsilon naught. इसका मतलब क्या समझे कि द टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स, जो कुल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है थ्रू ए क्लोज एरिया, किसी बंद एरिया के लिए, इज इक्वल टू वह बराबर होता है to charge enclosed by that surface. उस सरफेस के अंदर जो भी चार्ज होता है वह फ्लक्स के क्या होता है, बराबर होता है, इक्वल टू होता है, डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट. किसके बराबर, तो charge enclosed by that surface मतलब एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है। तो चलिए एक हम कोई सरफेस ले लेते हैं या कोई बंद एरिया ऐसे करके हम मान लेते हैं, ठीक। इसके अंदर कुछ चार्ज मान लेते हैं, plus Q one charge, plus Q two charge, plus Q three charge and so on ऐसे करके रहेगा, प्लस क्यू एन चार्ज तक रहेगा, ठीक। और इसके बाहर में भी कुछ चार्ज मान लेते हैं, यहाँ पे plus Q one dash charge, फिर plus Q two dash charge, फिर plus Q dash three charge, ऐसे करके प्लस क्यू एन तक रहेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या बताया है कि जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का सिंबल ये है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, इज इक्वल टू बराबर होता है charge enclosed by that surface. इसके अंदर का इनक्लोज्ड, अंदर वाला जो भी चार्ज होता है उसके क्या होता है, बराबर होते हैं। तो सिर्फ अंदर वाला ही चार्ज देखना है, बाहर से कोई हमें लेना देना नहीं है। तो अंदर में क्या है देखिए, अंदर में Q one plus Q two plus Q three plus and so one कहाँ तक है, क्यू एन तक है, तो क्यू एन हो जाएगा। फिर डिवाइडेड बाय बट्टा, डिवाइडेड बाय का मतलब बट्टा होता है क्या है, एप्सिलॉन नॉट, तो यहाँ पे हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट, ठीक। या इसी को लिख सकते हैं flux equal to Q one Q two Q three, ये ऐसे कर कहाँ तक जाएगा, क्यू एन तक जाएगा। इसको क्या लिख सकते हैं, क्यू इनक्लोज ई एन लिख सकते हैं, डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट। तो यही क्या है, यही है गॉस का प्रमेय, गौस थ्योरम है। तो दोस्तों अब इसका डेरिवेशन करते हैं कि आखिर गॉस के थ्योरम को प्रूव्ड कैसे करेंगे। तो चलिए दोस्तों लिखते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं prove that, prove that Gauss theorem, Gauss theorem, Gauss theorem को प्रूव कैसे करेंगे। तो दोस्तों यह किसके लिए होता है, किसी बंद सरफेस के लिए यह लागू होता है। तो यहाँ पे कोई हम स्फीयर मान लेते हैं, यहाँ पे हम एक स्फीयर मान लेते हैं, यह कोई गोला है। अब इस गोला के सेंटर पे कोई आवेश, कोई चार्ज मान लेते हैं, क्यू चार्ज मान लेते हैं, ठीक। उसके बाद इसका रेडियस मान लेते हैं आर, यहाँ पे आर मान ली है। अब इसके इस पॉइंट पे कोई छोटा सा एरिया लेते हैं, तो छोटा सा एरिया इस पॉइंट पे हम यहाँ से ले रहे हैं, इसे करके छोटा सा एरिया यहाँ पे ले ली है। ये बहुत ही छोटा एरिया है, दिखाने के लिए हम इसको बड़ा लग रहा है, लेकिन यह क्या है, एक्चुअल में बहुत ही छोटा एरिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहाँ पे लगेगा, आगे की तरफ लगेगा। तो ये हो गया ई इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ठीक। अब देखिए ये छोटा सा एरिया है, तो छोटा सा एरिया के कारण इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहाँ पे लगेगा, आगे के तरफ लगेगा। तो ये भी क्या होगा, इसी लाइन पे होगा, यहाँ पे डी और छोटा सा एरिया इसलिए डी माने है ये एरिया, ठीक। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लैंग्वेज लिखते हैं तो क्या माने हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं लेट अस कंसीडर, मान लेते हैं कि isolated charge, isolated charge plus Q is situated at the center of a sphere having radius r. Let us consider, मान लेते हैं कि आइसोलेटेड चार्ज प्लस क्यू, ये प्लस क्यू चार्ज मान लेते हैं कहाँ पे, तो situated at the centre of sphere, sphere के कहाँ पे रखे हैं, सेंटर पे रखा हुआ है, सिचुएटेड किया हुआ है मतलब रखा हुआ है। हैविंग रेडियस आर, इसका त्रिज्या क्या है, इसकी त्रिज्या यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसके त्रिज्या को क्या माने हैं, आर माने हैं। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगा वह क्या होगा, तो देखिए due to charge Q at distance R, इस आर दूरी के कारण। तो यहाँ पे लिखते हैं the electric field intensity Due to charge Q at distance, at distance R, R दूरी पर क्यू चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमें ज्ञात करना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फार्मूला आप लोग पढ़े होंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फार्मूला क्या होता है, तो होता है E equal to Q divided by four pi epsilon naught into में क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। इसके बाद देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे क्या होगा, electric flux through a small area, इस छोटा जो एरिया माने हैं ए डी ए, इस एरिया के कारण यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स भी उत्पन्न होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होगा, तो यहाँ पे लिखते हैं the total electric flux through a small area D A, इस डी ए जो यहाँ पे एरिया माने छोटा, इस एरिया का जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स वहाँ पे उत्पन्न होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स यहाँ पे कितना उत्पन्न होगा तो वही हमें लिखना है। तो आप पीछे पढ़े होंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स के थ्योरी में, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का जो फार्मूला होता है वह क्या होता है, flux equal to E A cos theta. तो यहाँ पे क्या है, बहुत ही छोटा है, तो छोटा के कारण क्या माने, डी माने हैं, तो क्या हो जाएगा, D flux equal to E D A cos theta हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ डी लग गया। डी क्यों लग गया, क्योंकि बहुत ही छोटा एरिया है, बहुत ही स्मॉल एरिया है, इसी कारण से यहाँ पे डी हम लगा दी है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, इसका वैल्यू दो, ई का वैल्यू क्या है, तो देखिए ई का मान क्या है, क्यू बटा four pi epsilon naught into R square, फिर डी ए, तो डी ए कॉस थीटा, यहाँ देखिए एंगल थीटा का मान कितना होगा, तो देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी भी उसी लाइन पे है और इलेक्ट्रिक फ्लक्स भी उसी लाइन पे छोटा एरिया के कारण यहाँ पे, इसलिए एंगल जो है कोण कितना बनेगा, जब दोनों एक ही पथ पे है तो कोण कितना बनेगा, जीरो डिग्री बनेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, कॉस जीरो डिग्री हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे दिख रहा है, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, Q divided by four pi epsilon naught into R square into अब डी ए क्या हो जाएगा, डी ए। और अब देखिए दोस्तों क्या होगा, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे, इधर क्या है, डी फ्लक्स है, तो लिखते हैं अब। तो दोस्तों इतना नोट कर लीजिए, हम थोड़ा आगे मिटाते हैं, यहाँ पे इतना मिटा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखते हैं इधर इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, दोनों तरफ क्या करते हैं और इंटीग्रेट करने पर मतलब समाकलन करने पर तो क्या हो जाएगा, D D flux equal to क्या है, Q divided by four pi epsilon naught R square into D A. तो यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेशन का चिन्ह यहाँ पे लगा देंगे, ठीक। तो अब देखिए दोस्तों या क्या हो जाएगा, डी फ्लक्स, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, तो फ्लक्स हो जाएगा, फिर बराबर, फिर ये देखो इतना तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट को क्या करेंगे, बाहर करेंगे, तो क्या हो जाएगा, Q divided by four pi epsilon naught into R square into D A. तो ए का इंटीग्रेशन क्या होगा, जिस तरह फ्लक्स डी फ्लक्स का फ्लक्स हो गया उसी तरह डी ए का इंटीग्रेशन क्या होगा, ए हो जाएगा। अब देखिए क्या लिख सकते हैं, Q divided by four pi epsilon naught into R square into A, A का मतलब क्या, एरिया। तो स्फेयर का एरिया क्या होता है, स्फेयर ऑफ एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर. अब देखिए four pi four pi cancel, R square R square cancel, अब क्या बच गया, Q divided by epsilon naught, इधर क्या है, फ्लक्स। तो यही तो हमें प्रूव करना था कि फ्लक्स इक्वल टू क्या होता है, Q divided by epsilon naught, या यहाँ पे क्यू इनक्लोज भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा गौस थ्योरम प्रूव हो गया। तो अब जानते हैं एप्लीकेशन ऑफ गौस थ्योरम कि गौस थ्योरम की क्या सीमाएं हैं। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है एप्लीकेशन ऑफ गौस थ्योरम कि गौस थ्योरम के क्या सीमाएं हैं। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप जानते हैं we know that, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स में पढ़े हुएगा फ्लक्स इक्वल टू क्या होता है, enclose area E D A cos theta होता है। और अभी गौस थ्योरम में क्या बताए हैं, flux equal to Q enclose by epsilon naught. इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, इसको इक्वेशन सेकेंड मान लेते हैं। देखिए equation first and second we get, समीकरण एक और समीकरण दो से हम पाते हैं। तो समीकरण एक और समीकरण दो में देखिए क्या होता है, दोनों का एल एच एस बराबर है तो आर एच एस ही क्या होगा, बराबर होगा। तो क्या हो जाएगा, enclose area E D A cos theta equal to Q enclose by epsilon naught. अब देखिए यहाँ पे गॉसियन सरफेस के लिए ई का मान क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे फोर गॉसियन सरफेस, इस गॉसियन सरफेस के लिए क्या होता है, ई का मान कांस्टेंट होता है, ई का मान कांस्टेंट हो जाएगा। उसके बाद थीटा का मान क्या होता है, वह जीरो डिग्री होता है। तो यहाँ पे क्या निकल जाएगा, कांस्टेंट है तो कांस्टेंट क्या करेंगे, इससे बाहर करेंगे तो क्या होगा, E तो क्या होगा यहाँ पे E enclose area D A cos कितना जीरो डिग्री हो जाएगा, तो बराबर कितना होगा क्यू इनक्लोज बटा एप्सिलॉन not. अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, तो या E enclosed by D A cos zero का वैल्यू कितना होता है, वन होता है, तो वहाँ पे कुछ वन से मल्टीप्लाई करेंगे कोई असर नहीं पड़ेगा, फिर बराबर क्या हो जाएगा Q enclosed by epsilon naught. तो यही क्या है कि यानी application of Gauss theorem, Gauss theorem की ये सीमाएं हैं। आप इसे चाहे तो लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। पाँच मार्क्स के लिए जो है ना आप इतना लिख दीजिएगा जितना हम बताए हैं, आपको पाँच में पाँच नंबर मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब उम्मीद है कि आप इस वीडियो को अच्छी तरह से समझ चुके होंगे।